क्वेस्टन नमबर एटीन देखते हैं इस क्वेस्टन में बताया गया थ्री चार्ज पार्टिकल्स A, B and C विच चार्जेज –4Q, 2Q and –2Q are present on the circumference of a circle of radius D the charge particles A, C and the center O of the circle form an equilateral triangle as shown in figure figure में देखेंगे कि एक ये है A ये B और ये C तो A, C दो charges हैं और ये center है O ये तीनो एक equilateral triangle बना रहे है तो ये वाला angle total होना चाहिए 60 degree जिसमें से ये 30 degree दिया गया है ये 30 degree हो जाएगा ठीक, तो हमें बताना है कि electric field at O along x direction ये जो center O है यहाँ पर net electric field x direction में आएगा, ओ कितना होगा ठीक, तो हम लोग ऐसा करते हैं जो 2Q charge है इसकी वाज़से अगर यहाँ पर field निकालेंगे तो कितना आएगा E का value आएगा K into charge divided by distance का square distance radius के equal है तो इस charge की वाज़से इतना field आएगा किधर इधर कि तरफ क्योंकि ये negative charge है अच्छा ये भी 2Q charge है जितना charge ये था उतना ही charge ये था ये positive charge है तो इसकी वाज़से यहाँ पर field इतना ही आएगा क्योंकि यहाँ से distance भी D है और direction भी इधर ही होगा तो ये हो जाएगा 2E इधर इन दोनों का मिलागर के net 2E आएगा है नो electric field का direction चेक करने के लिए क्या करते हैं यहाँ पर positive charge रखते हैं देखते हैं उस पर force कितना लगता है तो जैसे यहाँ positive charge रखेंगे तो यह negative charge उसको attract करेगा इधर तो इधर field आ गया अगर यहाँ positive test charge रखेंगे तो यह उसको repel करेगा इधर तो यह और यह दोनों test charge पर इधर ही force लगा रहे है इसलिए elective is दोनों का इधर आ जाएगा अब इसकी वज़से अगर यहाँ पर field निकालेंगे तो वो आएगा इधर और यह भी आएगा 2E है ना जैसे अगर इसकी वज़से निकालेंगे तो यह आएगा k into 4Q divided by d square just इसका double है यहाँ पर 2Q choice था यहाँ फोर यहाँ इसका double है इसलिए 2E मैंने field इधर लिख दिया अब देखेंगे इस point पर इधर भी 2E field आ रहा है और इधर भी 2E field आ रहा है तो resultant बिल्कुल बीच में आना चाहिए इसका component आएगा इधर 2E cos 30 इसका component भी इधर आएगा 2E cos 30 इनका इधर वाला component cancel हो जाएगा तो total इधर जो force आएगा field आएगा जो 2E cos 30 इसका component और पलस इसका component तो मैं 2 से multiply कर देता हूँ यह जो है net x direction में field आएगा तो यह आगया 4 E का value यहाँ से रखेंगे K 2Q divided by d square cos 30 degree होता है root 3 by 2 तो 4K का value रखेंगे 1 by 4 pi epsilon 0 into 2Q by d square root 3 by 2 देखेंगे यह 4 और यह 4 cancel हो गया यह 2 और यह 2 cancel हो गया तो बचेगा root 3 into q divided by pi epsilon 0 d square तो यह net electric फिलाया x direction में तो देखेंगे जो fourth option है वो exactly उतना ही दिया है तो इसलिए यह correct option हो गया